आधार कार्ड की वैलिडिटी चेक करने के लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप कर देना है U I D A I और दोस्तों सर्च कर देना है। जैसे ही आप U I D A I लिखकर सर्च करोगे तो आपको पहली वेबसाइट दिखाई देगी जिस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस वेबसाइट U I D A I पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। अभी हमारे में लैंग्वेज Hindi दिखा रहा है, आपके में शायद पहले ही लैंग्वेज मांग रहा हो तो आपको इंग्लिश सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों लैंग्वेज इंग्लिश सेलेक्ट कर लोगे फिर आप प्रोसेस समझते हैं। पहले हम जो है इसमें अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से जो है हम क्लिक करेंगे और इंग्लिश पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों हमारी वेबसाइट की जो मोबाइल में लैंग्वेज है वो इंग्लिश हो जाएगी तो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। आपने शायद जब क्रोम ब्राउज़र पर U I D I लिखकर सर्च किया हो तो आपको वहाँ पर पहले ही लैंग्वेज सेलेक्ट करने को मांगा और आपने इंग्लिश सेलेक्ट कर ली हो तो कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई दी होगी। आपको यहाँ से क्रॉस के आइकन पर क्लिक कर देना है। क्रॉस के आइकन पर क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है। आपको यहाँ पर तीसरा दूसरा ऑप्शन मिलेगा अपडेट आधार के बाद गेट आधार और गेट आधार में तीसरा ऑप्शन डाउनलोड आधार, तो आपको इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर आ जाना है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हो Check Aadhar Validity. आपको दोस्तों इसी Check Aadhar Validity पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप Check Aadhar Validity पर क्लिक कर दोगे तो आप लोग देख सकते हो आपके सामने कुछ इस तरीके से जो है एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर इंटर आधार नंबर डालना है और यहाँ पर आपको जो कैप्चा दिख रहा है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। और यदि कैप्चा समझ में नहीं आता है तो आपको जो है यहाँ से इसे चेंज भी कर सकते हो। आप लोग देख सकते हो चेंज हो गया। यदि आपको समझ में नहीं आता है तब तक आप चेंज कर सकते हो। जब आपको समझ में आ जाए रुक जाइए। दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है, कैप्चा को फिल करना है, प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आधार नंबर और कैप्चा को फिल कर देते हैं। आप देख सकते हो हमने ऊपर आधार नंबर डाल दिया, कैप्चा को फिल कर दिया, फिर ये प्रोसीड वाला ऑप्शन हाईलाइट हो गया। हम क्या करेंगे, प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। आप यहाँ से ये भी चेक कर सकते हो कि आपके आधार कार्ड में कौन सा नंबर लगा हुआ है, तो स्टेट आपका पता लग जाएगा, जेंडर पता लग जाएगा, एज बैंड पता लग जाएगी। दोस्तों जो आधार कार्ड हमारा एक बार बन जाता है वही दोस्तों हमारा जो है आधार कार्ड बना रहता है। दोस्तों इसी तरीके से आप जो है आधार कार्ड की वैलिडिटी चेक कर सकते हो। आधार कार्ड की वैलिडिटी परमानेंट बनी रहती है, कभी भी दोस्तों ये जो है एक्सपायर नहीं होती है।